विस्तार से बात रायपुर की करेंगे। आज मुख्यमंत्री जनदर्शन कार्यक्रम होगा। मुख्यमंत्री vishnu deo sai का आज जनदर्शन होगा, आ, कार्यक्रम होगा। मुख्यमंत्री निवास कार्यालय में वो समस्याएं सुनेंगे। फरियादी अपनी समस्याओं को लेकर पहुंचेंगे मुख्यमंत्री के सामने। ग्यारह बजे से ही मुख्यमंत्री हाउस में जनदर्शन होगा। दोपहर एक बजे तक जनता की समस्या सुनेंगे। सीएम vishnu deo sai लोगों की समस्याओं को सुनेंगे। हफ्ते के ये कुछ दिन होते हैं जब सीएम जनता के लिए निकालते हैं और गुरुवार का दिन तो जनता के लिए होता है समर्पित। और आज सीएम हाउस में मुख्यमंत्री लोगों की समस्याओं को सुनेंगे। रायपुर से खबर आ रही है, बीजेपी कार्यालय में सहायता केंद्र, बीजेपी प्रदेश कार्यालय में सहायता केंद्र बनेगा। आज वित्त मंत्री ओपी चौधरी समस्याएं सुनेंगे, आम लोगों की समस्या सुनेंगे ओपी चौधरी और कल मंत्री लक्ष्मी राजवाड़े जन समस्याएं सुनेंगे। बीजेपी कार्यालय में जनता की समस्याओं को सुना जाएगा। सरकार के द्वारा शिक्षा व्यवस्था को बेहतर करने के लिए तमाम प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन छात्र और शिक्षक दोनों लापरवाह बने हुए हैं। कहीं शिक्षक ही नकारा साबित हो रहे हैं तो कहीं छात्र भी पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे रहे। मुरैना का ऐसा स्कूल है जो पिछले तीन सालों से बंद है। न्यूज़ एटीन की टीम ने जब पड़ताल किया तो हकीकत सामने आई। स्कूल में हर वर्ष एक छात्र का एडमिशन होता है, लेकिन स्कूल का ताला नहीं खुलता, ना शिक्षक पहुंचते और ना छात्र। स्कूल को सारी सुविधाएं मिल रही हैं, लेकिन कहां जा रही हैं इसका कुछ पता नहीं। अधिकारी की भी तरफ से कोई यहां पर जो है जांच नहीं की जा रही। अधिकारी कभी भी निरीक्षण के लिए यहां पर नहीं पहुंचते। सोचिए क्या चल रहा है एमपी के मुरैना में, कौन है इसका जिम्मेदार। ये तस्वीर देखिए, ये स्कूल है, कोई खंडहर नहीं है। अब सवाल ये है सबकी जुबान पर कि आखिर कब ये ताला खुलेगा। एडमिशन्स तो हो रहे हैं लेकिन बच्चे दिखाई नहीं दे रहे। स्कूल के लिए पैसे भी मिलते हैं, बावजूद इसके यहाँ ऐसी कोई व्यवस्था नजर नहीं आ रही।
परेशानी साहब और किसी की गांव वाले को किसी की परेशानी ना है। और ये परेशानी जी है कि वो मास्टर पढ़ावे आ, आते हैं तो भाई डंडे के में आते नहीं है, मास्टर सब बच जाते हैं।
मेरा पाठशाला अतिथि में हुआ था, मैंने पाठशाला यहाँ पे जितनी क्लास लगाई वो सीता मास्टर की वजह से बंद कर दी। थोड़ी बहुत जो भी है उसकी परेशानी है तो वो आता था, तो जितना होता यहाँ पे लगाई थी। फिर बाद वहाँ की हमने सरपंच के यहाँ पे लगाई थी। जितने भी बच्चे हैं, चार छः दस बीस जितने भी बच्चे, इस स्कूल की स्थिति हमारा आगे जाके ज्वाइनिंग हो गया अतिथि शिक्षक में, तो हम आएंगे पढ़ाएंगे और जो स्कूल खुलेगा खोलेंगे।
ये प्रकरण आप लोग संज्ञान में लेके आए हैं, इसमें हम लोग इमीडिएटली चेक कराएंगे। ये भी चेक देखने का विषय रहेगा कि बच्चों का पंजीयन कहीं निकटस्थ स्कूल में तो नहीं हुआ है। वर्तमान में जिस स्कूल की आप बात कर रहे हैं वो शिक्षक किसी की भी वहाँ पे पदस्थापना नहीं है, तो अगर ऐसी आवश्यकता है कि बच्चों की मैपिंग निकटस्थ स्कूल में नहीं हुई है तो हम लोग रीडिप्लॉयमेंट के तहत भी कुछ टीचर्स को वहाँ पे अटैच करेंगे।
शिक्षा व्यवस्था को बेहतर करने के लिए सरकार हर वर्ष करोड़ों रुपए खर्च करती है। स्कूल से लेकर के स्कूल के निर्माण से लेकर के उनकी मरम्मत के लिए करोड़ों रुपए खर्च किया जाता है। इसके अलावा अन्य सभी सुख सुविधाएं छात्रों तक पहुंचे, इन सब के लिए सरकार हर वर्ष शिक्षा विभाग के द्वारा फंडिंग की जाती है। लेकिन यहाँ तो हालात ये हैं कि मैं इस वक्त जो इस जिस स्कूल में स्कूल पे मौजूद हूँ, पहले इसकी तस्वीर आपको दिखाएंगे। इस लॉक को देख करके ही आप अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस तरीके से लॉक में जंग खाई हुई है। इससे अंदाज़ा लगा सकती हैं कि आखिर ये स्कूल कब से नहीं खुला है। यही वजह है कि यहाँ पर जो नैनिहाल हैं उनके भविष्य की चिंता करने वाला कोई नहीं है। बताया जाता है ग्रामीणों के द्वारा कि यहाँ चार से पाँच वर्ष हो गए हैं जिस तब से इस स्कूल का लॉक नहीं खुला है, जिस वजह से यहाँ हर वर्ष यही हालात रहते हैं कि जो छात्र यहाँ के होते हैं उन्हें प्राइवेट स्कूल में दाखिला लेना पड़ता है और वहाँ वहाँ पढ़ते हैं। खास बात तो ये है कि कई छात्र तो ऐसे हैं कि इसी स्कूल में उनका आ, नाम चल रहा है, लेकिन वो शिक्षा कहीं और ग्रहण कर रहे हैं। दूसरे रूम में अगर देखोगे तो क्या स्थिति है, आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकती हैं कि आखिर जब स्कूल में कोई देखरेख के लिए नहीं होता है तो उसकी क्या कंडीशन होती है, यह यह तस्वीर बयां कर रही है। क्योंकि इसमें अब जब आ, किसी की देखरेख नहीं होती है तो वह भी आ, एक जर्जर हालत में पहुंच जाता है। यही वजह है कि इस बिल्डिंग की भी वही हालत हो रही है। और इसी के पीछे जस्ट आंगनवाड़ी केंद्र है, उसको भी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये आंगनवाड़ी केंद्र की हालत हो रही है। इसमें भी लॉक लगा हुआ है। ग्रामीणों की माने तो उनका कहना है कि यह आंगनबाड़ी केंद्र भी लंबे समय से नहीं खुला है, जिस वजह से जो बच्चे होते हैं वो यहाँ भी पढ़ने नहीं आ रहे हैं। सिर्फ जो मध्याह्न भोजन से लेकर के तमाम जो सुख सुविधाएं शिक्षकों की आ, को जो छात्रों को मिलती हैं वो शिक्षक ही हड़प रहे हैं। अब देखना होगा खबर दिखाए जाने के बाद आखिर क्या इन लापरवाह शिक्षकों के खिलाफ जो जिम्मेदार हैं वो कार्रवाई करते हैं।
सिवनी के जैतपुर संकुल के ग्राम सिमरिया का प्राथमिक स्कूल का भवन पूरी तरह से जर्जर हो चुका है। पिछले दो सालों से स्कूल का भवन जर्जर हो जाने के बाद नजदीक के आंगनबाड़ी केंद्र में प्राइमरी स्कूल संचालित हो रहा है। आंगनबाड़ी भवन में आंगनबाड़ी और पहली से पांचवी तक की कक्षाएं एक साथ संचालित हो रही हैं। एक कमरे में स्कूल संचालित होने से बच्चों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है, तो वहीं बारिश में समस्या और भी बढ़ जाती है। लेकिन इस और शिक्षा विभाग ध्यान नहीं दे रहा है।
इस वक्त मैं सिवनी के सिमरिया प्राथमिक स्कूल में मौजूद हूँ। यहाँ पर आंगनवाड़ी कक्ष में पूरा स्कूल संचालित किया जा रहा है। इस एक कमरे में आंगनवाड़ी के अलावा प्राइमरी स्कूल संचालित हो रहा है। यहाँ पर एक कक्षा आंगनवाड़ी की और पांच कक्षाएं प्राइमरी स्कूल की संचालित हो रही हैं। आप देख सकते हैं एक ही कक्ष में एक से पांचवीं तक की कक्षा के जो बच्चे हैं वो पढ़ रहे हैं और इस तरफ जो आंगनवाड़ी के बच्चे हैं वो भी यहाँ पढ़ रहे हैं। इसके हालात बनने का एक प्रमुख कारण ये है कि बगल में जो प्राइमरी स्कूल का भवन है वो जर्जर हो चुका है और उस जर्जर भवन बनाने के लिए यहाँ के जनप्रतिनिधि और जो बच्चों के परिजन है कई बार प्रशासन से और शिक्षा विभाग से गुहार लगा चुके हैं, लेकिन अब तक यहाँ पर उस भवन को बनाने के लिए कोई भी कवायद शुरू नहीं की गई है। लेकिन कुछ यहाँ पर जो बच्चे हैं काफ़ी परेशानियों के बीच यहाँ पर अध्ययन कार्य हो रहा है। यहाँ पर जो टीचर हैं उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये समस्याएं कब से बनी हुई है और उनके द्वारा क्या प्रयास अब तक यहाँ पर किए जा चुके हैं। मैडम, आपका नाम क्या है?
श्रीमती शशिकला बघेल। ये पिछले वर्ष से ये समस्या बन चुकी है। यहाँ एक से पाँच तक कक्षा जो संचालित हो रही है वो आंगनवाड़ी में हो रही है। वैसे वो प्राथमिक शाला हो जो डिसमेंटल हो चुकी है और हम लोगों ने प्रस्ताव बना के वहाँ आगे दे चुके हैं।
अच्छा, बारिश के दौरान काफी परेशानियां होती होंगी, एक ही कमरे में पूरा स्कूल संचालित होता है, किस तरीके से कराते हैं आप संचालित?
एक ही कमरे में आ, वही है, एक ही क्लास में एक से पाँच तक आ, बच्चे बैठ रहे हैं आंगनवाड़ी में, वहीं आंगनवाड़ी के बच्चे भी बैठ रहे हैं अपने। और यहाँ क्या है, आंगनवाड़ी केंद्र में जब पानी आता है तो पानी भर जाता है। उसके बाद भी हम लोग ये सब समस्याओं के होते हुए भी यहाँ बैठ के उस अध्यापन कार्य जो है संचालित रह रहा है, अपना करवा रहे हैं।
और अब बात करेंगे सतना की, जहां शिक्षा के मंदिर में शिक्षक ही छात्रों का भविष्य चौपट करते दिखाई दे रहे हैं। सिर्फ भविष्य ही नहीं, शिक्षक उनकी जान से भी खिलवाड़ करते नजर आ रहे हैं। दरअसल स्कूल में मासूम बच्चों से पढ़ाई की जगह कई तरह के काम करवाए जा रहे हैं। मामला उचेहरा के शासकीय माध्यमिक विद्यालय वधाव का है, जहां आप छात्रों को घास उखाड़ते देख सकते हैं। छात्र जिस घास को उखाड़ रहे हैं वो जहरीली घास है, जिसके संपर्क में आने से चर्म रोग होता है। जब इस मामले में शिक्षा विभाग के आला अधिकारियों से बात की गई तो अधिकारी ने वीडियो देखने के बाद कार्रवाई करने की बात कही है।
यहाँ ले लो फोटो, एक दो ठो फोटो बेहतरीन।
नहीं है, अगर ऐसा है तो मैं मुझे वीडियो भेजिएगा, मैं निश्चित रूप से उस पर संबंधित नोटिस जारी करके और आवश्यक कार्रवाई करूँगा। नहीं, मेरे संज्ञान में ये नहीं है, आप मुझे वीडियो देंगे तो मैं तदनुसार बी आर सी सी को भेजकर उसकी जांच करा के कार्रवाई करूँगा।
जबलपुर में बारिश के चलते मकानों की हालत खराब हो रही है। एक तरफ जहां पुराने और जर्जर मकान गिरने की कगार पर है, तो वहीं कुछ साल पहले मकान भी कमजोर हो रहे हैं। मामला सदर का है, जहां गली नंबर दो में रहने वाले आशीष गुप्ता का मकान दो हिस्सों में बंट गया। मकान के बीच में तीन से चार इंच की दीवार आ गई है। लोगों ने कैंट बोर्ड को मकान की जर्जर स्थिति की जानकारी दी, जिसके बाद कैंट बोर्ड और नगर निगम अतिक्रमण दल ने मकान को खाली करवाया और उसे गिराने का फैसला किया और दो मंजिला भवन गिराने की भी कार्रवाई की गई।
सुबह यह मैसेज मिला कि कैंट क्षेत्र के गली नंबर दो में एक मकान है जो कि दो मंजिला है और वह कभी भी गिर सकता है। मौके पर आकर के देखा तो मकान गिरने की स्थिति में था और उसे किसी भी तरीके से बचाया नहीं जा सकता था। उसका विकल्प ये था कि उसे गिराया ही जाए। तो अभी वरिष्ठ अधिकारियों से बात करके बड़ी मशीन बुलाई गई है। बड़ी मशीन दो सौ मशीन है, उसके माध्यम से तोड़ने की कार्रवाई अभी जारी है।
एम पी सरकार कैटल फ्री सड़कें बनाने के लिए नई पहल करने जा रही है। इसके लिए प्रदेश में जल्द ही दस गौ अभ्यारण्य बनाए जाएंगे। गौ अभ्यारण्य के लिए सरकार वन विभाग और राजस्व की जमीन तलाश रही है, जिसमें कि आवारा गोवंश को रखा जाएगा। पशुपालन मंत्री लखन पटेल ने कहा है कि इससे सड़कों पर घूम रहे निराश्रित गौवंश का बेहतर रखरखाव हो सकेगा। वहीं सरकार की इस योजना पर कांग्रेस ने तंज कसा है।
ये चूंकि हम लोग देख रहे हैं जैसे सड़क पर गाय बहुत ज़्यादा संख्या बढ़ती जा रही है, तो हम लोग चाह रहे हैं कि बड़े बड़े जगह जहां पर जंगल हमारे पास है या हमारे पास राजस्व की भूमि जहां ज़्यादा उपलब्ध है, मतलब चार सौ पाँच सौ एकड़ से लेकर दो हज़ार एकड़ तक जहां भी हमको जितनी मिल रही है, तो जितनी लैंड हमको मिल जाएगी उतने बड़े हम वन्य वन्य विहार बनाएंगे। और वहां पर वन विभाग की हम लोग कोशिश ये कर ये भी कर रहे हैं कि जहां ऐसी जगह ली है भी हमने जो दस कि जहां पर कि फॉरेस्ट लैंड भी उपलब्ध हो।
जब तक आप दूध का सही दाम किसानों को नहीं देंगे, सही नीति नहीं बनाएंगे, जब तक गायें सड़क पर रहेंगी। गौ माता के नाम पर चुनकर आना और गौ माता की सेवा करना, दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। कमलनाथ जी की जब सरकार थी मात्र सवा साल की, उस सरकार के दौरान कितनी गौशालाएं खुली और अब पिछले साढ़े तीन साल में आपने कितनी गौशालाएं खोली, अगर आप हिसाब किताब देखेंगे तो समझ में आ जाएगा।
और बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए News eighteen के साथ।